दोस्तों नमस्कार, उज्जवल लक्ष्य यूट्यूब चैनल में मैं नारायण प्रसाद देवांगन आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम आपके लिए दो महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। यह केवल प्रश्न ही नहीं है बल्कि एक कंप्लीट कॉन्सेप्ट है। इस प्रश्न के माध्यम से एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट मैं आपको बताने वाला हूं जो आपके लिए हमेशा काम आने वाला है। इस प्रश्न को आप सबसे पहले पढ़िए। प्रश्न है, मिट्टी तेल का भाव रुपये बीस से बढ़कर रुपये पच्चीस प्रति लीटर हो जाने के कारण उसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि खर्च राशि में कोई अंतर ना हो। ये पहले प्रकार का प्रश्न है। दूसरे प्रकार का प्रश्न देखिए, चीनी के भाव 15% घट जाने के कारण उसके खपत को कितने प्रतिशत बढ़ाया जाए कि खर्च राशि में कोई अंतर ना हो। यहाँ पर पहले में जो भाव बढ़ा है, मिट्टी का तेल का जो भाव बढ़ा है उसे रुपये में बताया है, इसमें प्रतिशत में बताया है। ठीक है, हो सकता है किसी किसी प्रश्न में जब आप आगे स्टडी करते जाएंगे तो ये बढ़ा हुआ भाव भी आपको प्रतिशत में दिया रहेगा। जैसे चीनी का भाव 20% बढ़ा दिया गया या 25% बढ़ा दिया गया तो उसके खपत में कितने कटौती की जाए कि खर्च राशि में कोई अंतर ना हो। इस प्रकार से अनेक सवाल आपके सामने आने वाले हैं। ये दो सवाल आपके उसी कॉन्सेप्ट के लिए पर्याप्त हैं, इससे बाहर आपको जाने की आवश्यकता नहीं होगी। तो सबसे पहले वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। कौन से चैनल? हमारे उज्जवल लक्ष्य यूट्यूब चैनल को। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। ये वीडियो आप कंप्लीट देख लीजिए। यदि अच्छा लगता है, कंप्लीट देखने के बाद आपको लगता है कि कुछ सीखने को मिला, तो इसे प्लीज़ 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 इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, मिट्टी तेल का भाव, मिट्टी का तेल है उसका भाव रुपये बीस से बढ़कर पच्चीस रुपये प्रति लीटर हो गया। इसका मतलब क्या है, पहले जो है एक लीटर जो है, पहले जो है एक लीटर जो है बीस रुपये में मिलता था। कितने में मिलता था? बीस रुपये में मिलता था, जो अब बढ़ करके कितना हो गया है, पच्चीस रुपया हो गया है। इतना ही दिया है प्रश्न में। आगे पूछता है कि उसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि खर्च राशि में कोई अंतर ना हो। ठीक है, अर्थात पहले जितना आप खर्च करते थे, जितने रुपये का मिट्टी तेल लेके आते थे, उतने ही रुपये का अभी भी लाना है, लेकिन अब कितने प्रतिशत उसकी मात्रा कम हो जाएगी। ये उदाहरण आपके दैनिक जीवन से भी है। जैसे कि आप पहले से तय करके जाते हैं कि आज मुझे दाल लेके आना है और दाल की कीमत आपको पहले से अंदाज़ा रहता है कि अस्सी रुपये किलो है।
आप अस्सी रुपये के हिसाब से पैसा लेकर गए, दुकान गए, पता चलता है नहीं भैया आज अस्सी रुपये नहीं है, दाल की कीमत नब्बे रुपये है, बढ़ गए हैं। अब आपके पास तो पैसा उतना ही है जितना आप सोच के गए थे, तो उतने में अब कितना दाल आएगा, कितने प्रतिशत दाल की मात्रा में कमी होगी, ये एक प्रश्न होता है। दूसरी स्थिति ऐसी होती है जैसे यहाँ पे दिया गया है, दाल की कीमत अब कम हो गई है, अस्सी रुपये सोच के गए थे लेकिन पता चलता है दाल की कीमत में गिरावट आ गई है और साठ रुपये किलो में मिल रहा है। तो जब साठ रुपये किलो में मिल रहा है, आप अस्सी सोच के गए थे, इसका मतलब उतने पैसे में ज़्यादा मिलेगा। यही सामान्य सी घटना है ना भाई, तो उसी को यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर एक प्रश्न जो है इस प्रकार से रुपये के रूप में दिया है, पहले से बता दिया कि बीस रुपये से पच्चीस रुपये हो गया। किसी किसी प्रश्न में आपको बता दिया जाएगा कि 25% बढ़ा है, 25% बढ़ा है किसी किसी प्रश्न में हो, तो ये एक और प्रश्न है, ये एक और प्रश्न है और ये एक और प्रश्न है। तो सबसे पहले इस प्रश्न को मैं आपको हल करके बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद इसको हल करेंगे, उसके बाद इसे आप चुटकियों में हल कर लेंगे, ठीक है। देखिए कोई वस्तु है, मान लीजिए यहाँ पर आ, कौन सी वस्तु मान लीजिए, जैसे गुड़ मान लिए, यहाँ पे गुड़ मान लिए, एक और प्रश्न बन गया, ठीक है। ये एक और प्रश्न बना है, गुड़ का जो कीमत है 25% बढ़ा है, ऐसे मान के चलिए। मान लीजिए एक किलोग्राम गुड़ सौ रुपया मिलता है, जब भी प्रतिशत में दिया जाएगा तो उसे आप सौ रुपये मान के चलिए, उससे हिसाब किताब करना बहुत आसान होता है। एक किलो गुड़ सौ रुपये में मिलता है, तो 25% बढ़ गया, 25% बढ़ गया, इसका मतलब उस गुड़ का जो कीमत है सौ रुपये के पीछे पच्चीस रुपया बढ़ गया है। 25% मतलब सौ में 25 बढ़ा है, तो जो गुड़ की कीमत है वो हो गया नया कीमत पच्चीस रुपया, एक सौ पच्चीस रुपया, ठीक है। अब समझिए, पहले आपको पता था कि सौ रुपये किलो गुड़ का है, आप पैसा लेके गए हैं, मान लो दुकान दो सौ रुपये लेके गए हैं, आप दुकान दो सौ रुपये लेके गए हैं गुड़ खरीदने, गुड़ कितना का मिलेगा, सौ रुपये के मिलेगा, ऐसा हिसाब लगा कर गए हैं, तो आपको कितना गुड़ मिलता, दो सौ रुपये आप रखे हो, सौ रुपया प्रति किलो का भाव है, तो आपको दो किलो मिलता, मिलता कि नहीं मिलता, है ना। यदि इसी को आप तीन सौ रुपये लेके जाते तो तीन किलो मिलता, चार सौ लेके जाते तो चार किलो का मिलता। बताने का मतलब यह है कि ऊपर में हम क्या रख रहे हैं, ऊपर में हम क्या रख रहे हैं, जितना पैसा हमारे पास है उसको ऊपर में लिख रहे हैं, और नीचे में क्या लिख रहे हैं, उस वस्तु की कीमत जितना है प्रति किलो के हिसाब से, प्रति इकाई के हिसाब से उसको लिख रहे हैं। इस स्थिति में जब कीमत नहीं बढ़ी थी तो आप सौ रुपये लेके गए और सौ रुपये कीमत है, अर्थात एक किलो लेके आए। ये पहली स्थिति है। अब आप एक किलो लेके आए हैं। दूसरी स्थिति यह कहता है, देखिए समझिएगा ना, मैं एक एक चीज बता रहा हूं। ये पहली स्थिति समझ में आ गई। दूसरी स्थिति कहता है कि अब आपके पास सौ रुपये ही है। कितने रुपये है? सौ रुपये ही है और सौ रुपये ही है। अब आप जो है एक सौ पच्चीस के दर से खरीद रहे हैं, तो इसका मतलब सौ बटा एक सौ पच्चीस किलोग्राम गुड़ आपको मिलेगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? यहाँ पर सौ बटा सौ मतलब एक किलोग्राम मिलता था। यहाँ पर सौ रुपये में एक सौ पच्चीस के भाव से खरीदना है तो इतना ही किलोग्राम गुड़ मिलेगा, है कि नहीं? अब ये सौ बटा एक सौ पच्चीस अंश छोटा है, हर बड़ा है, इसका मतलब इसका जो मान है, इसका जो मान है वो एक से कम है। यदि यह भी 125 रहता, यह भी 125 रहता तो इसका मान एक किलोग्राम होता, है नहीं? अर्थात ये एक किलोग्राम से कितना कम है, एक किलोग्राम से कितना कम है? कब ये एक किलोग्राम होगा? जब ये 125 बटा 125 होगा तब इसका जो मान है एक किलोग्राम होगा। तो यहाँ पर तो बटा में 125 है, लेकिन 125 के जगह 100 है, अर्थात इसमें 25 कम है। तो ये गुड़ की जो मात्रा है ये टोटल कम हुआ, इतना गुड़ उसको कम मिला, कितना? 25 बटा 125 किलोग्राम। अब इसी को, इसी को आपको किसमें बदलना है? प्रतिशत में बदल देना है। बस इसी को आपको प्रतिशत में बदल देना है। प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं, चाहे भिन्न हो, दशमलव हो, पूर्णांक संख्या हो, प्राकृतिक संख्या हो, किसी भी संख्या को जब आप प्रतिशत में बदलते हैं तो उसे आप किससे गुणा करते हैं? सौ से। गलत बात, सौ से गुणा नहीं करते हैं, सौ प्रतिशत से गुणा करते हैं। ये बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, उस वीडियो को देखना जिसमें हमने इसके बारे में अलग से बताया है कि सौ प्रतिशत से गुणा करते हैं कि सौ से गुणा करते हैं, ठीक है। अब इसे हल करोगे तो देखिए पाँच एक पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच शून्य शून्य, बीस प्रतिशत इसका उत्तर आया। किसके लिए? गुड़ के लिए। कब? जब प्रश्न में प्रतिशत में दिया हो तब। ये पहला प्रश्न हुआ, पहला प्रकार से हल हुआ। अब देखिए, अब जो है दूसरे प्रश्नों को हल करते हैं। ये आपको समझ में आया ना भाई? अब देखिए, बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ, इसको मैं आखिरी में बताऊंगा, इसको रोक के रखा हूँ। अब इसको देखिए, चीनी के भाव 15% घट जाने के कारण उसके खपत को कितने प्रतिशत बढ़ाया जाए। अब जो चीनी है उसका भाव जो है 15% कम हो गया, डाउन हो गया।
पंद्रह प्रतिशत कम हो गया, अर्थात सौ रुपये के पीछे पंद्रह रुपये कम हो गया। मान लीजिए कि पहले जो कीमत थी चीनी का वो था सौ रुपया, तो अब कीमत हो गया सौ में पंद्रह कम हो गया, अर्थात पचासी रुपया कम हो गया, सॉरी पचासी रुपया हो गया, पंद्रह रुपया कम हुआ यानी पचासी रुपया हो गया। अब आप सौ रुपये लेके पहले जाते थे तो सौ रुपया लेके जाते थे, सौ रुपये उसका भाव था, तो एक किलोग्राम चीनी मिलता था, ठीक है। अब जो है आप पचासी रुपये लेके, अब आप जो है सौ रुपया लेके जा रहे हो, लेकिन कीमत है पचासी रुपया, कीमत है पचासी रुपया, अंश बड़ा हो गया, हर छोटा हो गया। तो इससे तुलना करते हैं कितना ज़्यादा है ये, पचासी एकम पचासी, पंद्रह शेषफल बचा, एक सही पंद्रह बटे पचासी किलोग्राम, जो कि ये एक किलोग्राम सही हो गया। जितना पहले मिलता था उतना मिल नहीं रहा है, ये एक्स्ट्रा हो रहा है, कौन सा, पंद्रह बटा पचासी, पंद्रह बटा पचासी एक्स्ट्रा हो रहा है, तो इसी को आप प्रतिशत में बदल दो, सौ प्रतिशत से गुणा करो, निकल जाएगा। तो तीन पंचे पंद्रह, ये पाँच तिया पंद्रह, पाँच सत्रह पचासी, अब तो आगे नहीं कटेगा, तो ये क्या हो जाएगा तीन सौ बटे सत्रह। इसको कहाँ लिखूँ मैं, तीन सौ बटे सत्रह को, चलिए मैं यहाँ पे लिख दूँ क्या, चलिए यहाँ पे लिख रहा हूँ तीन सौ बटे सत्रह, तीन सौ बटे सत्रह, इसको भाग करिए तो देखिए उत्तर में कहाँ कहाँ सत्रह आया है, ये तो नहीं हुआ, ये तो नहीं हुआ, इसमें और इसमें सत्रह आया है। अब इसको भाग करके देखते हैं क्या हो जाएगा, सत्रह, सत्रह एकम सत्रह, कितना बचेगा, ये बच जाएगा तीन और यहाँ हो जाएगा एक, और ये सत्रह छः एक सौ दो, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, तो यहाँ पर कितना बचेगा ग्यारह, ग्यारह शेषफल बच रहा है, अर्थात सत्रह सही ग्यारह बटे सत्रह प्रतिशत। ढूंढिए कहाँ पर है, सत्रह सही ग्यारह बटे सत्रह प्रतिशत यहाँ पर है, ये इसका उत्तर हुआ। हमने एक जो प्रश्न बनाया उसका और इसको बना दिए। अब आते हैं यहाँ पर प्रतिशत नहीं दिया है, केवल यहाँ पर दिया है कि कीमत पहले से दे दिया है, पहले जितना कीमत था उससे बढ़ा हुआ कीमत दे दिया है। ये भी सिंपल सा है, पहले कीमत कितना था एक लीटर का, एक लीटर का था बीस रुपया। यदि आप बीस रुपये लेके जाते तो एक लीटर मिलता, चालीस रुपये लेके जाते तो दो लीटर मिलता अर्थात चालीस बट्टा बीस, साठ रुपये लेके जाते तो साठ बट्टा बीस अर्थात तीन लीटर मिलता। मिलता कि नहीं मिलता? अब क्या कह रहे हैं कि कीमत बढ़ गई कितना, पच्चीस रुपये हो गया। कीमत कितना हो गया, पच्चीस रुपया। आप बीस रुपये लेके जाते थे तो एक लीटर मिलता था, जब भाव बीस रुपये ही था। अब भाव पच्चीस हो गए हैं, पैसा तो उतना ही है आपके पास बीस रुपया, पैसा तो बीस रुपये ही ना भी। अब बीस बटा पच्चीस मिल रहा है, बीस बटा पच्चीस मिल रहा है। पहले बीस रुपये में एक लीटर मिलता था, अब पच्चीस रुपये में इतना लीटर मिलेगा, जो एक से कितना कम है। जब पच्चीस बटा पच्चीस होता तभी एक लीटर होता, पाँच कम है ना, तो पाँच बटा पच्चीस कम है कि नहीं है, इसी को आप प्रतिशत में बदल दो। ठीक है, पाँच एकम पाँच एम पच्चीस, पाँच एकम ये प्रतिशत में रहेगा, पाँच बीसम बीस प्रतिशत, तो इसका उत्तर जो है बीस प्रतिशत आएगा। अब मेरा विश्वास है कि जो विद्यार्थी इस वीडियो को पूरा देख लिए हैं वो इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को कभी नहीं भूलेंगे, इस प्रकार के प्रश्न को कभी भी गलत नहीं करेंगे। जोड़ना घटाना गुणा भाग में जरूर गलती कर सकते हैं, लेकिन इस प्रकार के कॉन्सेप्ट वो कभी भी भूलने वाला नहीं है। कोई भी सूत्र याद करने की आपको आवश्यकता नहीं है, केवल आपको समझना है। ये वीडियो कैसा लगा अवश्य बताइए और इसे प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं आपके लिए और अच्छे और बेहतरीन वीडियो लेकर आ सकूं। जुड़े रहिए उज्जवल लक्ष्य यूट्यूब चैनल से, जिसमें आप सीखते हैं गणित को बहुत ही बेसिक तरीके से। नमस्कार।